नमस्कार दोस्तों, मैं आचार्य Arun Kumar Dixit स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel Bhavya Jyotish में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे वाहन प्राप्ति के ज्योतिषीय योगों के बारे में कि ज्योतिष में वह कौन-कौन से योग होते हैं जिनके द्वारा व्यक्ति को वाहन प्राप्ति सरलता से या सहजता से हो जाती है। देखिएगा, वैसे तो ज्योतिष में वाहन प्राप्ति के बहुत सारे योग दिए हुए हैं, परंतु हम उसमें से कुछ योग आपको बता रहे हैं। जैसे कि सबसे पहले चतुर्थ भाव, चतुर्थेश व कारक शुक्र। देखिएगा, यह होता है कुंडली का चौथा भाव, और जो राशि चौथे भाव में हो उसका स्वामी ग्रह कहलाता है चतुर्थेश, अर्थात चौथे भाव का स्वामी ग्रह वह कारक शुक्र। कुंडली में हमें चौथे भाव तथा चौथे भाव के स्वामी ग्रह तथा शुक्र की स्थिति को विशेष रूप से देखना चाहिए। कुंडली में जितना चतुर्थेश, चतुर्थ भाव व कारक ग्रह बली होंगे, उतनी ही सहजता व सरलता से व्यक्ति को वाहन सुख की प्राप्ति हो सकती है। हमने बात करी पहले चतुर्थ भाव, चतुर्थेश व कारक शुक्र की। अब आगे बात करते हैं, दूसरे योग को देखते हैं। देखिएगा, लग्नेश यदि चौथे, नौवें या ग्यारहवें भाव के स्वामी से युक्त हो, अगर कुंडली में लगन भाव का स्वामी अर्थात पहले भाव का स्वामी चौथे भाव, नौवें भाव या ग्यारहवें भाव के स्वामी के साथ बैठा हो तो व्यक्ति को वाहन सुख की प्राप्ति होती है। यह होता है चौथा भाव, यह होता है नौवां भाव और यह होता है ग्यारहवां भाव। जो राशि चौथे भाव में हो उसका स्वामी ग्रह चतुर्थेश, जो राशि नौवें भाव में हो उसका स्वामी ग्रह नौमेश, और जो राशि ग्यारहवें भाव में हो उसका स्वामी ग्रह एकादशेश कहलाता है। अब हम आगे बात करते हैं, यदि चतुर्थेश उच्च का हो और उच्च राशि का स्वामी केंद्र या त्रिकोण भाव में स्थित हो। तीसरा हमारा योग है, यदि चतुर्थेश की चौथे भाव का स्वामी ग्रह उच्च राशि में बैठा हो, चौथे भाव में जो राशि हो उसका स्वामी ग्रह कुंडली में उच्च राशि में बैठा हो, अपनी उच्च राशि में बैठा हो, और जिस राशि में बैठा हो उस राशि का स्वामी कुंडली में केंद्र या त्रिकोण में हो, यह एक चार सात दस यह होते हैं केंद्र भाव और एक पांच नौ यह होते हैं त्रिकोण भाव। कहने का तात्पर्य यह है कि पहली कंडीशन चतुर्थेश उच्च राशि में बैठा हो, उसके बाद में चतुर्थेश जिस राशि में उच्च का होता है उस राशि का स्वामी ग्रह कुंडली में केंद्र एक चार सात दस केंद्र में हो या एक पांच नौ त्रिकोण में हो। हमने लग्न को केंद्र और त्रिकोण दोनों में माना है। तो अगर यह कंडीशन हो तो व्यक्ति को आसानी से वाहन सुख की प्राप्ति हो सकती है। अब हम इन नियमों को उदाहरण कुंडली पर लगाकर देखते हैं। देखिएगा, यहां पर देखिएगा, चतुर्थ भाव, चतुर्थेश व कारक शुक्र की कंडीशन को पहले देखते हैं। देखिएगा चौथा भाव, चौथे भाव का स्वामी ग्रह चौथे भाव में ही बैठा है, क्योंकि कन्या राशि का स्वामी ग्रह बुध महाराज, बुध महाराज चौथे भाव में बैठकर बली स्थिति में है। उसके बाद में शुक्र की स्थिति देखते हैं। शुक्र महाराज अपनी स्वराशि होके बैठे हैं, तो यहां पर चौथे भाव तथा चतुर्थेश व शुक्र की स्थिति बली स्थिति है। उसके बाद हम अगली कंडीशन को देखते हैं कि लग्नेश यदि चौथे, नौवें या ग्यारहवें भाव के स्वामी से युक्त हो। देखिए यहां पर चतुर्थेश बुध महाराज किसके साथ बैठे हैं? ग्यारहवें भाव के स्वामी मंगल के साथ में बैठे हुए हैं, स्वराशि होके बैठे हुए हैं। तो हमारी दूसरी कंडीशन भी यहां पर पूरी होती है। उसके बाद में हम तीसरी कंडीशन देखते हैं। हालांकि कोई भी कंडीशन अगर लागू होती है तो वाहन सुख प्राप्त होता है, परंतु इस कुंडली में विशेष रूप से तीनों ही कंडीशन देखने को मिलती हैं। यहां पे देखिए तीसरी कंडीशन कि चतुर्थेश उच्च का हो, यहां पर बुध महाराज उच्च के होके बैठे हैं। उसके बाद में उच्च राशि का स्वामी केंद्र या त्रिकोण में हो। उच्च राशि का स्वामी कौ-, कौन है? बुध महाराज कन्या राशि में उच्च के होते हैं और कन्या राशि के स्वामी वो स्वयं खुद हैं तथा चौथा भाव केंद्र में आता है तो केंद्र में बैठे हैं। तो तीसरी कंडीशन भी यहां पर पूरी होती है। पहली, दूसरी, तीसरी तीर, तीनों कंडीशन इस कुंडली में पूरी होती है। यह बिल गेट्स की कुंडली है तो उनको पूर्ण वाहन सुख प्राप्त है।
इसमें से अगर कोई भी कंडीशन अगर मिलती है तो भी उन तो भी व्यक्ति को वाहन सुख की प्राप्ति होती है। देखिएगा, हालांकि बहुत से ज्योतिष में वाहन सुख के योग हैं, परंतु हमने उसमें से कुछ विशेष आपको बताए हैं और विशेष रूप से आपको वाहन सुख के लिए चौथे भाव, चौथे भाव के स्वामी व शुक्र की कंडीशन को जरूर देखना चाहिए। जितने ये बली होंगे, अच्छी स्थिति में होंगे, व्यक्ति को उतना ही सुख प्राप्त होगा, वाहन सुख प्राप्त होगा। तो यहां पर मैंने आपको वाहन सुख प्राप्ति के कुछ योगों के बारे में बताया। तो आशा करता हूं कि दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल Bhavya Jyotish को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।